Assam सरकार ने रविवार को राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर NRC का पहला ड्राफ्ट जारी कर दिया है। इसके मुताबिक सिर्फ 1.9 करोड़ लोगों को ही भारत का वैध नागरिक माना गया है, जबकि कुल 3.29 करोड़ लोगों ने अप्लाई किया था। बताया जा रहा है कि Assam में बांग्लादेशी घुसपैठियों को निकालने के लिए सरकार ने NRC draft जारी किया है। इसके तहत राज्य में रहने वाले भारतीयों की पहचान की जा रही है। सुप्रीम कोर्ट ने इसका आदेश दिया था। इस रजिस्टर में जिन आवेदकों का नाम नहीं है, उनके दस्तावेजों की जांच की जा रही है। में Assam में कांग्रेस का शासन था, फिर बीजेपी के सत्ता में आने के बाद इसमें तेजी आई। इस पूरी प्रक्रिया पर नजर रख रहे सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया था कि राज्य सरकार 31 दिसंबर तक NRC का पहला ड्राफ्ट जारी करे। राज्य में भारी सुरक्षा बल तैनात। राज्य में पहला nrc draft जारी होने के बाद तनाव की आशंका जताई जा रही है। ऐसे में जगह जगह सुरक्षा बल तैनात किए गए हैं। संवेदनशील इलाकों पर खास तौर पर निगरानी रखी जा रही है। राज्य सरकार ने लोगों से संयम बरतने और किसी भी तरह के अफवाह में नहीं आने की अपील की है।